C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का ग्यारहवां सबक।
सबक नंबर ग्यारह, Patthar Ka soup. मुसन्निफ अतहर परवेज़। सफ़ा नंबर उनहत्तर। कहते हैं कि आयरलैंड में किसी ज़माने में एक बूढ़ा रहता था। वो था बड़ा अक्लमंद। वो एक बार दूर दराज के सफ़र पर रवाना हुआ। उसके पास जो कुछ था सब खत्म हो गया। अब तो वो भूखा रहने पर मजबूर था। उसकी समझ में कुछ नहीं आता था कि क्या करे और भूख थी कि बराबर बढ़ती जा रही थी। इधर बारिश होनी शुरू हुई तो रुकने का नाम नहीं लेती थी। सफ़ा नंबर सत्तर। उसके तमाम कपड़े पानी से तर हो गए। रात हो गई थी और अभी तो उसे बहुत दूर जाना था। कुछ दूर पर उसे एक रोशनी दिखाई दी।
अरे, यहाँ तो कोई रहता है।
उसने गौर से देखा और जरा करीब गया तो पता चला कि ये तो शानदार मकान है। वो हिम्मत करके मकान के करीब चला गया। उसने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला। ये रसोई घर था। Babarchi ने कहा,
तुमको मुझसे क्या काम है?
सफ़ा नंबर इकहत्तर। बूढ़े ने कहा,
मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कुछ खिलाओ।
Babarchi ने कहा,
मुझे भी बहुत काम है। अभी मुझे मुर्ग का गोश्त पकाना है। मालिक के आने का वक्त हो गया, तुम यहाँ से भाग जाओ।
बूढ़े ने खुशामद करते हुए कहा,
अच्छा, तो मुझे अपने कपड़े सुखा लेने दो। देखते नहीं, मारे सर्दी के थर थर कांप रहा हूँ और बहुत थक गया हूँ। जरा मेरे ऊपर रहम करके मुझे इतनी इजाज़त दे दो कि मैं तुम्हारे चूल्हे के सामने बैठ जाऊँ। बस मैं थोड़ी देर बैठूँगा। अच्छा, तो तुम चूल्हे के पास बैठ जाओ, लेकिन मेरा वक्त खराब मत करो। चुपचाप बैठो।
वो बूढ़ा शुक्रिया कहकर आग के पास बैठ गया। आग तेज तो थी ही, उसके कपड़े सूख गए और उसके बदन में गर्मी आई। अब उसकी भूख और बढ़ गई। आखिर उसने अपने दिमाग पर जोर डाला और उसकी समझ में एक तरकीब आई। उसने Babarchi से कहा,
तुम जानते हो, मैं बहुत अच्छा Babarchi हूँ। मैं बहुत अच्छा सूप तैयार कर सकता हूँ और इसमें खर्च भी कम होता है। इसे पत्थर से तैयार करते हैं। क्या? Patthar Ka soup? मैंने तो ऐसे सूप का नाम भी नहीं सुना। तुम कैसे बनाते हो? अरे, इसमें क्या मुश्किल है। मैं अभी तुमको सिखा देता हूँ, फिर तुम भी पकाते रहना।
Babarchi ने उसे हांडी और पानी दे दिया। बूढ़े ने हांडी में थोड़ा पानी भरकर आग पर रख दिया। फिर उसने एक साफ सुथरा पत्थर जेब से निकाला और अच्छी तरह धोकर हांडी में डाल दिया। जब पानी कुछ गर्म हो गया तो उसने जरा सा पानी लेकर चखा और बोला,
हम्म हम्म बड़ा मज़ेदार सूप है। बस जरा नमक पड़ेगा। तुम जानते हो कि नमक तो हर खाने में होना ज़रूरी है।
Babarchi नमक लेने गया। सामने मेज पर कुछ सब्ज तरकारी रखी थी। बूढ़े ने बढ़कर कुछ तरकारी भी डाल दी। इतने में Babarchi ने नमक लाकर दिया। बूढ़े ने हांडी को देखा।
हम्म बड़ा अच्छा सूप तैयार होने वाला है। बस जरा सा प्याज लहसुन और पड़ेगा।
सफ़ा नंबर बहत्तर। Babarchi ने कहा,
तुम इसे देखते रहो, कहीं ज़्यादा ना पक जाए। मैं अभी प्याज और लहसुन लाकर देता हूँ।
और जरा सी देर में Babarchi ने उसे कुछ प्याज, लहसुन और मिर्च लाकर दिए। बूढ़े ने प्याज, लहसुन और मिर्च काटकर हांडी में डाल दिए। अब हांडी में से बड़ी अच्छी खुशबू आई।
हम्म आ, वाह, कितना अच्छा सूप तैयार हुआ है। बस इसे जरा सा चलाने की ज़रूरत है।
Babarchi ने कहा,
<laughs> तुम फ़िक्र मत करो, मैं अभी तुमको बड़ा चमचा लाकर देता हूँ।
बूढ़े ने कहा,
नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं। पत्थर के सूप की हांडी चम्मच से नहीं चलाई जाती। ये सामने गोश्त रखा है। अगर तुम कहो तो मैं इसमें जो बड़ी हड्डी पड़ी है उससे अपनी हांडी चला लूँ।
Babarchi ने कहा।
हाँ, ज़रूर ज़रूर।
उसने बड़ी सी हड्डी उठा ली, जिसके सिरे पर काफी गोश्त लगा हुआ था, और उससे हांडी को चलाना शुरू कर दिया। वो हांडी चलाता जाता था और Babarchi से बातें करता जाता था। Babarchi भी बड़े गौर से हांडी को देख रहा था और उसकी बातें सुन रहा था। वो सोच रहा था कि अगर ये सूप अच्छा हुआ तो मैं इस तरकीब से Patthar Ka soup पकाकर लोगों को दिखाऊंगा और हैरत में डाल दूंगा और लोग मेरा सूप पीने के लिए दूर-दूर के मुल्कों से आया करेंगे। सफ़ा नंबर तिहत्तर।
बूढ़े ने कहा।
हम्म, सूप तो अच्छा है, अलबत्ता जरा पतला है, इसलिए अगर तुम्हारे पास कुछ आटा हो तो मुझे दे दो। उसको डालकर सूप को गाढ़ा करूँगा।
Babarchi ने उसे थोड़ा सा आटा दे दिया। उसने ये आटा भी हांडी में डाल दिया और हड्डी से चलाता रहा और थोड़ी देर के बाद चख कर बोला।
भाई, जरा सी कसर है, वरना मुझे यकीन है कि तुमने ऐसा सूप कभी चखा भी ना होगा।
Babarchi ने कहा।
नहीं भाई, मैं कहाँ चखता, और मुझे तो हैरत है कि Patthar Ka soup भी तैयार हो सकता है। मगर अब क्या कसर रह गई है?
बूढ़े ने कहा।
अ, अगर इस वक्त कहीं जरा सा मक्खन और बूंद भर दूध होता तो हम ये Patthar Ka soup बादशाह को भी पेश कर सकते थे।
Babarchi ने कहा।
अ, जरा ठहरो, मेरे पास मक्खन और दूध दोनों हैं।
जरा सी देर में उसने मक्खन और दूध लाकर दे दिया। बूढ़े ने उसे भी हांडी में डाल दिया और खूब अच्छी तरह फेंटने लगा। हांडी में से अब और अच्छी खुशबू उठने लगी। बूढ़े ने कहा,
वाह, इतना शानदार सूप तैयार हो रहा है। अ, तुम कहो तो ये मुर्गी का गोश्त भी इसमें डाल दूँ, ताकि कोई कमी ना रह जाए इस पत्थर के सूप में।
Babarchi तो गौर से टकटकी बांधे हुए देख रहा था। उसे तो दुनिया की और किसी चीज का ख्याल ना था। बूढ़े ने उसे अपनी बातों में ऐसा लगाया कि उसने कहा,
<laughs> जी जरूर जरूर।
अब बूढ़े ने मुर्गी का सारा गोश्त हांडी में डाल दिया और Babarchi से बोला,
हम्म, अब जरा से सब्र की जरूरत है। तुम देखना कितने मजे की हांडी तैयार होती है। अब तो तमाम रसोई घर में हांडी की खुशबू फैल रही है,
सफ़ा नंबर चौहत्तर। Babarchi ने कहा,
और वो भी पत्थर का।
बूढ़े ने कहा,
अरे ये कोई हैरत की बात नहीं है। मैं तुमको कमाल तो अब दिखाता हूं।
ये कहकर उसने हांडी में से पत्थर निकाल लिया और धोकर कहा,
देखो, ये पत्थर अभी ज्यों का त्यों मौजूद है।
Babarchi ये देखकर हैरत में पड़ गया। उसके बाद दोनों ने आधा आधा सूप पिया। Babarchi को खूब मजा आ गया। उसने कहा,
वाह, मैंने ऐसा सूप अपनी जिंदगी में कभी नहीं पिया था।
बूढ़े ने भी खूब डटकर सूप पिया। अब बारिश रुक गई। बूढ़े ने Babarchi से जाने की इजाजत मांगी। Babarchi ने कहा,
मेरे पास एक पाउंड है, तुम मुझे ये पत्थर दे दो, मैं उम्र भर तुम्हारा एहसान मानूँगा।
सफ़ा नंबर पिछहत्तर।
बूढ़े ने वो पत्थर Babarchi को दे दिया और पौंड जेब में डालकर चलता बना और सोचने लगा कि
लोग ठीक ही कहते हैं कि अक्ल बड़ी होती है, ना कि भैंस।
जब जरा बाहर निकल गया तो Babarchi को आवाज़ देकर बोला,
आ, आ, क्यों भाई, हांडी पकाने की तरकीब तो आ गई। हाँ हाँ, और क्या, अब तो मैं खुद पका सकता हूँ, तुम फिक्र मत करो। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। कितना मजे का होता है Patthar Ka soup.
सफ़ा नंबर छिहत्तर। मानी याद कीजिए, सूप,
शोरबा सालन।
खुशामद,
चिकनी चुपड़ी बातें, चापलूसी।
कसर है,
कमी है।
टकटकी बांधना मुहावरा,
पलक झपकाए बगैर देखना।
ज्यों का तू,
जैसा का तैसा।
पौंड,
इंग्लैंड में चलने वाले सिक्के का नाम।
एहसान मानना।
ममनून होना, शुक्रगुजार होना।
सोचिए और बताइए। सवाल एक,
बूढ़ा कहाँ रहता था?
सवाल दो,
बूढ़े को सफर के दौरान क्या मुसीबत पेश आई?
सवाल तीन,
बूढ़े ने Babarchi से क्या बूढ़े ने Babarchi से क्या दरखास्त की?
सवाल चार,
बूढ़े को अपनी भूख मिटाने के लिए क्या तरकीब सूझी?
सवाल पाँच,
बूढ़े ने Patthar Ka soup किस तरह तैयार किया?
सवाल छः,
Babarchi किस बात से हैरत में पड़ गया?
सवाल सात,
Babarchi ने बूढ़े को खुश होकर क्या दिया?
सवाल आठ।
बूढ़े ने ये क्यों कहा कि अक्ल बड़ी होती है, ना कि भैंस?
सफ़ा नंबर सतहत्तर। इन जुमलों को सुनकर बताइए कि ये सही हैं या गलत। एक, किसी ज़माने में एक बूढ़ा रहता था, वो था बड़ा बेवकूफ़। सही या गलत?
दो, वो एक बार दूर दराज के सफर पर रवाना हुआ। सही या गलत?
तीन, बूढ़ा सर्दी के मारे थर-थर कांप रहा था। सही या गलत?
चार, बूढ़े के बदन में गर्मी आई तो उसकी भूख खत्म हो गई। सही या गलत?
पाँच, बूढ़े ने एक गंदा पत्थर जेब से निकाला और हांडी में डाल दिया। सही या गलत?
छह, बूढ़े ने मुर्गी का सारा गोश्त हांडी में डाल दिया। सही या गलत?
सात, Babarchi ने कहा, मेरे पास कुछ भी नहीं है, ये पत्थर मुझे मुफ्त में दे दो। सही या गलत?
आठ, कितना मज़े का होता है Patthar Ka soup. सही या गलत?
दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। शानदार,
खुशामद, सूप,
मज़ा।
हैरत,
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
गर्मी,
अक्लमंद,
खुशबू,
आधा,
सब्र।
अमली काम।
बूढ़े ने Patthar Ka soup किस तरह तैयार किया, अपने लफ्जों में लिखिए।
सफ़ा नंबर अठहत्तर। गौर करने की बात।
इस कहानी में Babarchi की सादगी और नेकी से चालाक बूढ़े ने फ़ायदा उठा लिया, अपनी भूख भी मिटाई और एक पाउंड भी हासिल कर लिया। इतनी सादा लोही भी किसी के लिए मुनासिब नहीं है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का ग्यारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक बारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.